तो Hello dosto swagat hai aapka फिर से एक न्यू वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं BASLP Syllabus के बारे में, ठीक है। तो उससे पहले हम लोगों ने एक और वीडियो पब्लिश कर चुका था इस वीडियो पे, इस channel पर। तो उसमें हम लोगों ने बात किया था BASLP अगर आप कोर्स करना चाहते हैं तो आपको ट्वेल्व में साइंस रहना चाहिए या फिर बायो या फिर मैथ्स रहना चाहिए। उसमें हम लोगों ने बेसिकली बात किया था एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और एज लिमिट के बारे में, ठीक है। तो आ, उसमें आप लोगों ने काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स दिया था अकॉर्डिंग टू मी। तो उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो में भी आप लोग वैसा ही देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं BASLP syllabus bachelor in audiology and speech language pathology, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इसके सिलेबस के बारे में। तो बहुत से लोगों को ये लगता है कि इसमें मैथ पढ़ाया जाता है और बायोलॉजी, बेसिकली कुछ कुछ सब्जेक्ट क्या क्या पढ़ाया जाता है, तो उसी के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि BASLP होता क्या है, ओके। तो सपोज कीजिए जैसे आ, आप एक रोड पर जा रहे हैं सपोज, या फिर आप एक ऐसे समझ लीजिए BASLP लोगों का काम क्या होता है। जो ऑडियोलॉजी होते हैं उनका काम बेसिकली यही होता है कि कोई बच्चा बाय बर्थ अगर वो सुन नहीं सकता है या फिर बोल नहीं सकता है तो यही लोग उन उन सबको ट्रीट करते हैं, ठीक है। और इसमें सैलरी भी काफ़ी अच्छा है। तो उस वीडियो में हम लोगों ने बात कर लिया था, तो आप उस वीडियो जाकर देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। तो आ, जैसे कोई अगर किसी का अगर एक्सीडेंट हो चुका है, उसके बाद वो बोल नहीं पा रहा है, सुन नहीं पा रहा है, या फिर किसी आ, जैसे एयरफोन बहुत सारे लोग ज़्यादा यूज करते हैं, तो उसके बाद उन लोगों का जो आ, सुनने की क्षमता है वो कम हो जाती है, सुनाई नहीं देता है। तो ये सारा लोगों को B A B A S L P लोग का जो कोर्स करते हैं वही लोग ट्रीटमेंट करते हैं। अब बात करते हैं कि इसमें पढ़ना क्या है और सब्जेक्ट क्या क्या होता है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपका मैथ्स वीक है तो आपको ये कोर्स कैसे मतलब करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो बेसिकली इसमें मैथ बहुत कम ना के बराबर पढ़ना पड़ता है। आ, मैं जो इसका सिलेबस का लिंक है पीडीएफ फाइल, वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ, आप उसे वहाँ से जाकर देख सकते हैं, आप चेक कर सकते हैं क्या क्या पढ़ना है। तो इसमें बेसिकली बायोलॉजी है और फिजिक्स है। फिजिक्स का वो पार्ट्स जो जिसमें आपको साउंड वगैरह पढ़ना था उसको एडवांस में पढ़ना है, ठीक है। साउंड वगैरह में जो साउंड का जो चैप्टर था ना, उसमें एडवांस में आपको पढ़ना है। और बायोलॉजी में आप यहाँ पे देख सकते हैं physiology physiology related and speech hearing, फिर introduce to audio audiology, basic human anatomy and physiology, आपको बेसिक ह्यूमन एनाटॉमी भी इसमें पढ़ना है, एजुकेशनल ऑडियोलॉजी। फिर आप यहाँ पे सारा चीज़ देख सकते हैं। साउंड और वॉइस का जो चैप्टर था I think ninth में, शायद नाइन्थ या टेंथ में था, तो उसको इसमें एडवांस में पढ़ना है। इसमें मैथ और बायोलॉजी ज़्यादा, सॉरी मैथ नहीं, बायोलॉजी और फिजिक्स ज़्यादा पढ़ना है। और इसके फोर्थ सेमेस्टर होते हैं, ठीक है। तो आप इसको एक बार चेक कर लीजिए, मैं इसको पीडीएफ फाइल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ। और ये काफ़ी अच्छा कोर्स है, अगर आपको एमबीबीएस नहीं मिलता है तो आप ये कोर्स कर सकते हो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अलग टॉपिक पे। और भी इसी तरह के वीडियो देखने के लिए आप हमारे channel को सब्सक्राइब कीजिए और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए। Stay home and stay safe. Thanks and have a nice day.